साइं चटपट से बनने वाला ब्रेक्वास्ट बनाइंगे, जो कम फास्ट से बनने दोर्य कोस्तों कुछा हिसे सच्छा जा रहा है, दो तेन पानी से अच्छे से धो का रुग है, फिर इसे थोड़ी देर के लिए पानी में रहने दिया है दो से तीर मिनट के लिए और आपको थोड़ा मोटा चूरा यूज़ करना है अब यहां पर मैं एक कड़ाई लोंगी उसमें तेल डालोंगी और मुंपली के दाने को अच्छे से फ्राइ कर लोंगी आप चाहो तो इसे रोस्ट भी कर सकते हो जब तक हम इसे फ्राइ करते रहेंगे और यह फ्राइ हो गया है तो इसे प्लेट में निकाल लेते हैं अब हम सेम कड़ाई में तेले डालेंगे तो चममच उसमें हम जीरा हरी मिल्ट डाल के अच्छे से इसे वी कुक कर लेंगे यह कुक होने के बाद यह बड़े प्यास को चौप क अब इसे प्ल्प रहेंगे जो गूदा रहेंगा उसे निकाल लेंगे फिर हम चौप करेंगे अब इसे भी मच्छे से कुक कर लेंगे जब थोड़ा दा को कोच तो हम इसमें स्वीट कॉर्ण एड़ करेंगे यह पूरी तरीकी जो अप्सनल है अगर आपको पसंदे तो अब इसे भी ऐड़ किया तो थोड़ा कुखओ ने दिया अब ढमये खडे मसाले डालेंगे मैं हाफ सब्याइं सब्सक्राइब कर लेंगे यह को खोने के बाद यहां पर मैंने चूरे को भिगाया हुआ था 2-3 मिट के लिए उसे भी अच्छे से हम डाल के मिक्स कर लेंगे जबी पूरी तरीके से मिक्स हो जाएगा और फिर हम इसका फ्लेम को आफ कर देंगे अफ करने के बाद हमें क्या करना है नेमबू इसमें निचोड़ देना है अगर आपके पास नेमबू ना हो तो आप इसके जगहां पे अमचुर पॉडर भी यूज़ कर सकते हैं अब इसे मच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह हमारा बन के तयारे पोहा अब हम इसे एक प्लेट लाइक, शेयर, कमेंट करें और अगर आप मेरी चैनल पे नहीं हूँ तो प्लेज सस्क्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग